हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हैं आप? आज फिर हम आपके सामने एक बार एक अपने नए वीडियो के साथ हाजिर हुए हैं दोस्तों। इसके पहले हमने जो है जीन पियाजे का सिद्धांत पढ़ा था, जो आपने देखा भी होगा। जीन पियाजे का सिद्धांत खत्म हो गया था। जीन पियाजे के सिद्धांत की क्या-क्या मानसिक योग जो है मनोविज्ञान में क्या-क्या योगदान था, ये हमने अपने पुराने वीडियो में पढ़ा था। आज जो हम पढ़ेंगे वो नैतिक विकास का सिद्धांत पढ़ेंगे, और नैतिक विकास के सिद्धांत के बाद हम पढ़ेंगे समाज सामाजिक विकास का सिद्धांत। ये दोनों आज हमको सिद्धांत पढ़ने हैं। तो नैतिक विकास का सिद्धांत किसने दिया, आपके सामने सब कुछ मैंने लिखा हुआ है। आप स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं, ठीक है। तो नैतिक विकास का जो सिद्धांत दिया था <clears throat> वो लॉरेंस कोहलवर्ग ने दिया था। लॉरेंस कोहलवर्ग ने नैतिक विकास का सिद्धांत दिया दोस्तों। तो इसके पहले मैं आपसे फिर से रिपीट कर दूं कि जो भी बच्चे हैं, जो भी लोग हैं, आप वीडियो देखते हैं तो अगर वीडियो की क्लियरिटी क्वालिटी आपको नहीं समझ में आ रही, क्लियरिटी नहीं दिख रहा है ब्लैक बोर्ड या कोई ऐसी प्रॉब्लम हो रही है, तो आप वीडियो की यूट्यूब पे जाके क्वालिटी बढ़ा लिया करिए, ठीक है। अगर आप क्वालिटी नहीं बढ़ाएंगे तो हो सकता है अगर आपकी क्वालिटी कम है तो आपको जो है वीडियो क्लियरली नहीं दिखेगा, ठीक है। तो अगर वीडियो क्लियरली नहीं दिख रहा है तो आप उसको क्वालिटी बढ़ा लेंगे, ये सारी दिक्कतें आपके साथ नहीं होंगी। क्योंकि मेरे पास जो है अ, कुछ लोगों के मैसेज आए कि वीडियो क्वालिटी थोड़ा सा सही नहीं है, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। वीडियो क्वालिटी, आवाज़ क्वालिटी लगभग बेस्ट है, लेकिन फिर भी अगर आपको लगता है तो आप प्लीज़ इसको कमेंट पे ज़रूर बताया करिए कि कोई भी अगर प्रॉब्लम आपके साथ है, कोई वीडियो में प्रॉब्लम है तो आप उसको बता सकते हैं, ठीक है। तो आप उसको क्वालिटी बढ़ा लिया करिए, जिससे ऐसी कोई दिक्कत नहीं होगी। बाकी आवाज़ तो लगभग क्लियर ही आ रही होगी, आप सब लोग जान ही रहे हो। और <clears throat> इसके पहले हम फिर से अपनी बात को रिपीट कर रहे हैं, अगर आपने अभी भी मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, देखिए हम पूरा आपको मैटर एक धीरे-धीरे करके पूरा प्रोवाइड करा रहे हैं, तो दोस्तों इतना ज़रूर कर लो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, जो है बेल आइकन प्रेस कर लो, जिससे कोई भी अगर मेरा वीडियो आए तो बिना आपको जो है तुरंत आपके नोटिफिकेशन में जो है वीडियो का नोटिफिकेशन आ जाए और आप उसको आराम से देख के पढ़ सकें, ठीक है। तो आपको लगभग सारी भी क्लासेस अवगत कराएंगे और आपको उससे सारी क्लासेस भी दिलवाएंगे, लेकिन थोड़ा सा आप मुझे वक्त दीजिए, बस आपके सपोर्ट की हमको ज़रूरत है। देखिए जितना आप मेरा सपोर्ट करेंगे ना, उतना ही जल्दी हम आपके लिए बेस्ट लाने की कोशिश करेंगे, तो उसके लिए आपको सपोर्ट करना होगा, ठीक है। तो आप जो है वीडियो को शेयर ज़रूर किया करिए, अपने सारे कॉन्टेक्ट में वीडियो को शेयर करिए, जो, जो भी आपसे रिलेटेड हैं वीडियो को आप व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, सब पे शेयर कर दिया करिए देखने से पहले, ठीक है। तो आज जो हम बात कर रहे थे वो है नैतिक विकास के सिद्धांत के बारे में बात करेंगे आज हम। और नैतिक विकास का जो सिद्धांत दिया वो लॉरेंस कोहलवर्ग ने दिया, ठीक है। आप इधर देख सकते हैं नैतिक विकास का सिद्धांत जो था वो किसने दिया, इसके प्रवर्तक थे लॉरेंस कोहलवर्ग, ठीक है, कौन से प्रवर्तक थे? लॉरेंस कोहलवर्ग जो है <coughs> इसके प्रवर्तक थे। इन्होंने क्या किया, इन्होंने कुछ जो है शिक्षा से, नैतिक शिक्षा से रिलेटेड कुछ कहानियां देखी, सुनी और उसी पे क्या करके इन्होंने रिसर्च किया और उसी से इन्होंने जो है तीन सिद्धांत, नैतिक शिक्षा से रिलेटेड क्या की कहानी, नैतिक शिक्षा से रिलेटेड इन्होंने कहानी देखी या सुनी, उसी से रिलेटेड इन्होंने क्या किया, कुछ क्वेश्चन बनाए और जो है इस सिद्धांत का प्रतिपादन किया। पहला क्या था आपका नैतिक शिक्षा का कहानी से रिलेटेड आपका जो इसको डिवाइड किया इन्होंने, वो कितने तीन भागों में डिवाइड किया है, तीन भागों में <coughs> डिवाइड किया है। जीन पियाजे का जो सिद्धांत था वो कितने भागों में डिवाइड था दोस्तों, तो आप सभी जानते हो उसको चार भागों में जीन पियाजे जी ने डिवाइड किया था। इसको क्या किया इन्होंने तीन भागों में डिवाइड किया और तीनों भागों को जो है दो दो भागों में, तीनों भागों की दो दो अवस्थाओं के बारे में बताया। तो टोटल जो अवस्थाएं थी वो कितनी अवस्थाएं हो गई, छह अवस्थाएं हो गई। एक एक कहानी है इससे रिलेटेड जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा कि इस इस सिद्धांत का उत्पादन कैसे हुआ। स्टार्टिंग में क्या हुआ कि बात यूएसए की है, जो है यूरोपियन देश की है, जहां पे क्या हुआ, एक महिला रहती थी, एक महिला थी जिसकी बहुत ज़्यादा तबीयत खराब थी, ठीक है, उसकी क्या थी, बहुत ज़्यादा एक बार तबीयत खराब हो गई। उसका हस्बैंड उसको हॉस्पिटल में लेके जाता है दोस्तों, जहाँ पे उसको एडमिट कराता है और उसकी कंडीशन ऐसी आती है कि लास्ट स्टेज पे होती है, लास्ट कंडीशन पे होती है, बिल्कुल जो है मृत्यु की कगार पे होती है। डॉक्टर कहता है कि हम जो है आपकी बीवी को, वाइफ को बचा सकते हैं, बस इसके लिए आपको एक मेडिसिन की आवश्यकता है, अगर वो मेडिसिन मिल जाएगी तो हम आपकी बीवी को अवश्य ही बचा लेंगे। और उस मेडिसिन का जो खोज थी, जो बनाया था, वहाँ के फार्मासिस्ट ने ही बनाया था, यूरोपियन के जो है वहाँ के ही फार्मासिस्ट ने बनाया था, जिस वजह से वो जो फार्मासिस्ट था उसको केवल जो है इस मेडिसिन से केवल पैसे कमाने थे और इस मेडिसिन जो ये मेडिसिन थी, इस लागत की अपेक्षा जो इसमें लागत आई थी उससे वो कई गुना ज़्यादा पैसा ले रहा था। <coughs> जब दोस्तों उसका हस्बैंड उसके पास जाता है और बोलता है कि मुझे ये मेडिसिन चाहिए, तो जो दुकानदार होता है, शॉपकीपर होता है, वो क्या कहता है, वो अच्छा खासा इसकी मेडिसिन के लिए अच्छा खासा चार्ज करता है, अच्छा खासा पैसा मांगता है। इतने पैसे वो जो है उसके हस्बैंड के पास नहीं होते हैं, वो कुछ ही पैसे क्या करता है, अरेंज करता है किसी तरीके से, घर बेचता है, अपने फ्रेंडशिप में, अपने रिलेशन में, जो भी अरेंज करता है, थोड़ा बहुत पैसा लेके अपना जो है फिर उसके पास पहुंचता है और कहता है मुझे आप ये मेडिसिन दे दीजिए, जो भी मैं जो भी आपका पैसा बचेगा वो मैं आपको बाद में दे दूंगा। लेकिन फिर भी दुकान वाला क्या कहता है कि मैंने जो ये मेडिसिन जो है बनाया हूँ, मैं ये मेडिसिन बनाया हूँ, ये मैं केवल जो है पैसे कमाने के लिए बनाया हूँ, उसके बाद उसके हस्बैंड के पास केवल एक ही रास्ता उसको दिखता है, वो रात को जो है उसकी शॉप को तोड़ करके उस मेडिसिन को ले लेता है और ले के बाद वो हॉस्पिटल पहुंच जाता है, जिससे क्या होता है उसकी जो है वाइफ की जान बच जाती है। अब यहाँ पे दोस्तों सवाल क्या उठता है, यहाँ पे सवाल उठता है क्या चोरी करना सही बात है? ठीक है दोस्तों, क्या सवाल उठता है, क्या चोरी करना सही बात है? क्या उसके हस्बैंड को जो है चोरी करनी चाहिए थी? ठीक है, अगला आपका क्वेश्चन क्या उठता है, आप ऐसे ही सारे क्वेश्चन जो है स्टूडेंट से आप कर सकते हैं। क्या चोरी करना सही बात है? क्या जो है <clears throat> क्या जो है उसके हस्बैंड को ने जो किया वो सही था? मतलब इस टाइप से बहुत सारे क्वेश्चन दोस्तों उठते हैं जो आपके नैतिक विकास के सिद्धांत से रिलेटेड हैं। इन्हीं सब क्वेश्चन की वजह से जो आपके लॉरेंस कोहलबर्ग थे, इन्होंने क्या किया दोस्तों, एक सिद्धांत बनाया और इसके बारे में बताया। इसको तीन भागों में डिवाइड किया और तीनों भागों की दो दो अवस्थाएं थीं, हर एक अवस्था के बारे में, टाइम ड्यूरेशन के बारे में अब हम बात करते हैं, जरा आप देखिएगा। तो जीन पियाजे ने, जो लॉरेंस कोहलबर्ग थे, उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा बालक के नैतिक विकास को समझने के लिए दोस्तों, बालक के नैतिक विकास को समझने के लिए उससे तर्क एवं विश्लेषण करना होगा। इन्होंने क्या बताया कि अगर आप किसी भी बच्चे का नैतिक विकास के बारे में जानना चाहते हो, उसकी नैतिक विकास, उसके जो है बुद्धि में नैतिक विकास कितना हुआ है, तो आपको उससे तर्क करना होगा, तर्क वितर्क करना होगा और उसके बुद्धि का विश्लेषण करना होगा दोस्तों। तो ये उन्होंने क्या किया, इसके बारे में बताया और <coughs> इसकी जो अवस्थाएं बताई, नैतिक विकास की सिद्धांत की जो अवस्थाएं थी, इसको इन्होंने तीन पार्ट्स में डिवाइड किया। पहला आपका जो पार्ट्स है इसको बोलते हैं प्री कन्वेंशनल स्तर। क्या बोलते हैं दोस्तों, पहला आपका पार्ट्स है, ये दिया हुआ है आपका, यहाँ पे देख सकते हैं, इसको बोलते हैं प्री कन्वेंशनल स्तर। सेकंड आपका हो गया कन्वेंशनल स्तर और थर्ड आपका हो गया दोस्तों पोस्ट कन्वेंशनल स्तर। थर्ड क्या है आपका, पोस्ट कन्वेंशनल स्तर। दोस्तों ये आपके सामने दिया हुआ है, आप देख सकते हैं। तो प्री कन्वेंशनल स्तर का जो नाम था उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं पूर्व परंपरागत, पूर्व परंपरागत स्तर। ठीक है, उसको दोस्तों क्या बोलेंगे, पूर्व परंपरागत स्तर। तो सेकंड आपका था कन्वेंशनल स्तर, इसको बोलते हैं परंपरागत स्तर। और थर्ड आपका दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है पश्च परंपरागत स्तर। तीनों पार्ट्स को क्या किया गया, दो दो भागों में डिवाइड किया गया, दो दो भागों में इसको भी डिवाइड किया गया। अब जो पहली इसकी अवस्था है, ठीक है, क्या है, आज्ञावाद दंड की अवस्था। इसके पहले दोस्तों यहाँ पे एक आपका टाइम ड्यूरेशन दिया हुआ है आपके सामने, जो आपका प्री कन्वेंशनल स्तर है, <clears throat> जो आपका प्री कन्वेंशनल स्तर है, इसको कितने भाग, इसका टाइम ड्यूरेशन क्या है, तो दोस्तों इसका जो टाइम ड्यूरेशन है जीरो से चार, मतलब कहने का मतलब ये है कि चार वर्ष से लेके दस वर्ष तक है।
और आपका उसके बाद सेकंड नंबर पे आएगा कन्वेंशनल स्तर, तो जो आपका 10 से 13 वर्ष के बीच में डिवाइड किया गया है। और पोस्ट कन्वेंशनल स्तर, पोस्ट कन्वेंशनल स्तर 13 वर्ष के बाद की अवस्था है। 13 वर्ष के बाद जो भी होगा वो किस में आएगा दोस्तों, आपका पोस्ट कन्वेंशनल स्तर। कहने का मतलब है पश्च परंपरागत स्तर में। तो दोस्तों पहली जो अवस्था है उसको क्या कहते हैं, आज्ञा व दंड की अवस्था। पहली क्या बोलेंगे, आज्ञा व दंड की अवस्था। हम एक एक करके एक्सप्लेन करेंगे आज्ञा व दंड की अवस्था में क्या होगा। देखिए दोस्तों, आपको इजीली बताने के लिए कि आपको कोई दिक्कत ना हो, इसलिए मैंने इसका टाइम ड्यूरेशन भी बना के रखा हुआ है। आज्ञा व दंड की अवस्था जो होता है इसका टाइम ड्यूरेशन क्या होता है, तो इसका जो टाइम ड्यूरेशन होगा जीरो से दो वर्ष होगा। इसका टाइम ड्यूरेशन क्या होगा दोस्तों, ये यहाँ पे दिया हुआ है जीरो से दो वर्ष। <clears throat> दिख रहा होगा आपको जीरो से दो वर्ष है। तो इसको आज्ञा व दंड की अवस्था क्यों कहा गया, मेरा क्वेश्चन है आपसे, आज्ञा व दंड की अवस्था क्यों कहा गया दोस्तों? तो आज्ञा व दंड की अवस्था इसलिए कहा गया, मान लीजिए कोई छोटा बच्चा है, दो साल की अवस्था तक का बच्चा है, वो क्या होगा, उसको आप कुछ ना कुछ आज्ञा दोगे और वो कहीं ना कहीं आपसे डरता रहेगा। किस वजह से डरेगा कि अगर हम आपका कहना नहीं मानेंगे, अगर आपसे हम आपकी आज्ञा नहीं मानेंगे तो दोस्तों आप क्या करोगे, उसे दंडित करोगे। तो दंड का भय होने के कारण क्या करता है, ज्यादातर वो जो है आपसे डरेगा, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, आज्ञा व दंड की अवस्था। सेकंड नंबर दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है अहंकार की अवस्था। अहंकार की अवस्था का जो टाइम ड्यूरेशन है दोस्तों तीन से छह वर्ष। टाइम ड्यूरेशन क्या है, तीन से छह वर्ष की अवस्था है, ठीक है। तो इसको क्या बोलेंगे, अहंकार की अवस्था। अहंकार की अवस्था से मतलब क्या है, बच्चे में कहीं ना कहीं आपको क्या करेगा, अहंकार देखने को मिलेगा, ठीक है, कहीं ना कहीं उसमें एटीट्यूड होगा। मान लीजिए क्या है, हम और आप किसी बच्चे को जानते हैं, <coughs> हम और आप क्या है किसी बच्चे के संपर्क में हैं, आपके बच्चा, वो जो बच्चा है आपके टच में ज़्यादा रहता है, आप उसको खिलौना प्रोवाइड कराते हो, हर चीज़ खाने की व्यवस्था कराते हो, लेकिन आपसे ज़्यादा क्या है, मेरे पास पैसा है, मैं अच्छा पैसे वाला हूँ, आप मैं कभी भी उससे कोई मतलब नहीं रखता हूँ या जाऊंगा, ठीक है, उससे बच्चे से मतलब नहीं है कि मेरी रेपुटेशन क्या है, मेरी रेपुटेशन बहुत अच्छी है, बहुत पैसे वाले हूँ, वो आपको ही समझेगा और आपके ही टच में रहेगा। मेरे लायक मेरे पास बहुत कुछ है, कुछ भी है, तो मैं क्या करेगा, बहुत मुझे एटीट्यूड दिखाएगा। कहीं ना कहीं उसमें क्या होगा, एक अहंकार रूपी भावना होगी, और इसी को दोस्तों बोलेंगे अहंकार की अवस्था। इसको क्या बोलेंगे, अहंकार की अवस्था। अगले दोस्तों पार्ट में आते हैं कन्वेंशनल स्तर। अगला क्या है, कन्वेंशनल स्तर है दोस्तों, इसको 10 से 13 वर्ष के बीच डिवाइड किया गया है। इसका जो टाइम ड्यूरेशन है 10 से 13 वर्ष है, और इसका जो नाम है उसको क्या बोलते हैं, परंपरागत स्तर बोलते हैं। और परंपरागत स्तर को भी दो भागों में डिवाइड किया गया है। पहला है प्रशंसा पाने की अवस्था और सेकंड है आपका सामाजिक व्यवस्था के प्रति सम्मान की अवस्था। तो दोस्तों जो प्रशंसा पाने की अवस्था है, ज्यादातर आप क्या है बाल बाल्यावस्था में पहुंच जाइए, क्योंकि इसका टाइम ड्यूरेशन कितना है, तीन से छः, तीन से छः वर्ष के बाद इसका टाइम ड्यूरेशन जो है छः से नौ वर्ष है, क्योंकि आपका जो है ये बाल्यावस्था में पहुंच जाएंगे। और जब बाल्यावस्था में पहुंच जाएंगे तो आपको मैंने जब पढ़ाया था तो आपको याद होगा एक चीज़ मैंने बताई थी कि बच्चे क्या करते हैं, बच्चे अधिकतर चाहते हैं कि वो उनकी प्रशंसा हो। तो यहाँ पे भी जो बालक होगा वो क्या चाहेगा, ज़्यादातर उसको तारीफ करे, लोग उसकी तारीफ करें। आपके आसपास कोई भी ऐसी अवस्था का बच्चा रहता है जिसकी एज है छः से नौ वर्ष, छः से नौ वर्ष का कोई भी बच्चा रहता है तो आप ध्यान देंगे कि आप उसकी कोई भी खूब तारीफ करिए, कहीं ना कहीं क्या करिए दोस्तों, उसकी कहीं ना कहीं खूब तारीफ करिए। और तारीफ करने के बाद क्या है, आप उससे अपने कोई भी काम करा लीजिए। आपको अगर कोई भी काम कराना है तो आप उसकी तारीफ कर दीजिए किसी भी तरीके से, और वो क्या करेगा, आपका कोई भी काम कर देगा। आप कह दीजिए सोनू लड़का बहुत अच्छा है, सोनू ये करता है वो करता है, फिर आप कह दीजिए सोनू बेटा चले जाओ, मेरा ये काम कर दो, इस शॉप से ये सामान ला दो, मेरे लिए गिलास पानी ला दो। आप जो भी कहोगे सोनू से, सोनू क्या करेगा, आपकी हर एक बात को पूरी करेगा और हर एक बात मानेगा। तो नेक्स्ट दोस्तों देखते हैं, जो नेक्स्ट अवस्था है वो क्या है, सामाजिक व्यवस्था के प्रति सम्मान की अवस्था। सामाजिक व्यवस्था के प्रति क्या है, सम्मान की अवस्था है, और इसका टाइम ड्यूरेशन क्या है, नौ से बारह वर्ष है दोस्तों। तो सामाजिक व्यवस्था के प्रति सम्मान की अवस्था का मतलब क्या है कि बच्चा की एज क्या हो गई, नौ से बारह वर्ष हो गई, और बच्चा यहाँ पे क्या समझ रहा है, जो समाज से उसको सम्मान मिलना चाहिए वो मिलना चाहिए, और समाज से क्या है वो प्रॉपरली कनेक्ट होता है। तो सामाजिक व्यवस्था के प्रति वो क्या कहता है, बहुत ज़्यादा सम्मान हो, सम्मानी होता है। अगर आपने आज भी कुछ शादी बरातें ऐसे अटेंड की होगी जहां पे आप जाके देखते होंगे जो मैनेजमेंट होता है वो रिलेशन रिश्तेदारों के द्वारा होता है या वहाँ के आस पड़ोसियों द्वारा होता है। तो वहाँ पे क्या होता है, आज भी अगर इस अवस्था का कोई बच्चा है तो आप देखते हैं कि वो बहुत पहले ही पहुँच जाता है। हम आप क्या है, बस शादी के टाइम जा रहे हैं, बस पूड़ी मिलेंगी, बस बैठ गए खाने के लिए, लेकिन वो क्या बच्चा है वो पहले ही जाएगा, और मतलब नहीं भी अगर किसी रीजन से पहले पहुंच पाया दोस्तों तो वो जब भी जाएगा बस सीधे कामकाज में लग जाएगा। आप उसको ज़्यादातर जो है काम करते हुए आप देखेंगे तो कहीं ना कहीं उसमें सामाजिक व्यवस्था के प्रति रुचि होती है और एक अच्छी भावना होती है। फिर दोस्तों अगली जो हमारा है थर्ड आपका पार्ट्स है, क्या है, पोस्ट कन्वेंशनल स्तर। थर्ड पार्ट्स क्या है, पोस्ट कन्वेंशनल स्तर है, और इसका जो नाम है पश्च परंपरागत स्तर है। इसको और किस नाम से जानते हैं दोस्तों, तो पश्च परंपरागत स्तर है। इसका टाइम ड्यूरेशन क्या है, तेरह वर्ष बाद है। यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, ये टाइम ड्यूरेशन निकाल के आप कंफ्यूज हो जाना कि सर ने ये बता दिया या ये बता दिया। मेन आपको जो लर्न करना है, ध्यान रखना है, ये टाइम ड्यूरेशन याद रखना है, क्योंकि आपका जो भी क्वेश्चन पूछा जाता है इनकी अवस्थाओं के बारे में पूछा जाएगा कि इसकी अवस्थाएं क्या हैं और इसको कौन सी कितनी अवस्थाओं में डिवाइड किया गया है।
इन अवस्थाओं का टाइम ड्यूरेशन क्या है, बस आपसे यही पूछा जाएगा। ये टाइम ड्यूरेशन चीजें ये ज्यादातर मैंने क्या है आपको समझाने के लिए लिखा हुआ है। यहाँ पे ये कैलकुलेशन ना लगाने लगना कि यहाँ पे इतना है और यहाँ पे इतना कैसे हो गया, या यहाँ पे इतना है तो यहाँ पे इतना कैसे हो गया, ये सब आप दिमाग मत लगाइएगा। केवल इसको आप जो है समझने के लिए आप अच्छे से ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे हम बता रहे थे सामाजिक समझौता की अवस्था की बात कर रहे थे। बच्चे की आयु यहाँ पे क्या हो गई, तेरह से सोलह वर्ष। सामाजिक समझौता की अवस्था, तो सामाजिक समझौता की अवस्था कैसे होगा, क्या होगा, इसके बारे में हम बताते हैं। तो सामाजिक समझौता की अवस्था का जो टाइम ड्यूरेशन है वो तेरह से सोलह वर्ष है दोस्तों। सामाजिक समझौता की अवस्था, सामाजिक समझौता, पहला तो मेरा क्वेश्चन है आपसे कि होता क्या है, सामाजिक समझौता क्या होता है। <clears throat> देखिए सामाजिक समझौता नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, सामाजिक समझौता मतलब कोई ऐसा समझौता जिससे क्या है कि मुझे कोई अपनी खुशी के लिए कोई एक ऐसा समझौता करना पड़े, ठीक है, जो अपनी खुशी के लिए करना पड़े, लेकिन ऐसा मेरा मन नहीं है, फिर भी क्या है मुझे, जैसे क्या है आपकी शादी हो गई <clears throat> या नहीं भी हुई तो आगे चल के हो जाएगी, फिर भी आप क्या देखते हो कि घर का खाना अच्छा नहीं बना हुआ है, घर पे खाना नहीं अच्छा बना हुआ है, फिर भी क्या है आप सेटिस्फाई हो रहे हो, आप उसको ज़बरदस्ती खा रहे हो, लेकिन क्या कर रहे हो वहाँ पे आप अपने मन के लिए फिर भी कहीं ना कहीं आप क्या कर रहे हो, समझौता कर रहे हो, उस चीज़ से क्या कर रहे हो, समझौता कर रहे हो। कहने का मतलब क्या है, सामाजिक समझौता का विकास ऐसी चीज़ें जिससे मुझे समाज से उनका मनन करते हुए अपनी आवश्यकताओं या अपनी मन की चीज़ों का हनन करते हुए हम सामाजिक समझौता करते हैं। एक एग्जाम्पल ऐसे ले लेते हैं, जैसे कि क्या है, इस अवस्था में आप देखते हो लड़कियां क्या होती हैं, मान लीजिए कि लड़की है कोई और कहीं ना कहीं क्या करती है, बाहर जा रही है, तो अक्सर वो क्या करती है, भले ही कोई उसका रिलेशन में हो, कहीं मिल जाए और वो बाइक से कहे कि हम लिफ्ट दे देंगे या कुछ भी हो, तो वो समाज के डर से जल्दी क्या करती है, बाइक पे नहीं बैठती है, क्योंकि उसको कहीं ना कहीं लगता है कि लोग अगर देख लेंगे तो क्या कहेंगे। तो कहीं ना कहीं वो क्या करती है, समाज से जो है हर चीज़ का क्या करती है, समझौता करती है, सामाजिक समझौता करती है। अगला आपका क्या है, अगला है आपका विवेक की अवस्था। टाइम ड्यूरेशन इसका आपको पता ही है, तेरह से सोलह वर्ष है दोस्तों। लास्ट आपका क्या है, विवेक की अवस्था है, और विवेक की अवस्था का जो टाइम ड्यूरेशन है वो कितना है, सत्रह से अट्ठारह वर्ष है। तो टाइम ड्यूरेशन कितना है दोस्तों, सत्रह से अट्ठारह वर्ष है। विवेक की अवस्था से ही आपको स्पष्ट हो रहा होगा, विवेक मतलब क्या है, बुद्धि का विकास। ये आपका किशोरावस्था का आप देख लीजिए पार्ट है, टाइम ड्यूरेशन के हिसाब से आप एज ड्यूरेशन के हिसाब से आप देख रहे हैं किशोरावस्था का पार्ट है। और विवेक की अवस्था का मतलब क्या है, सत्रह से अट्ठारह वर्ष इसका एज ड्यूरेशन है, टाइम पीरियड है। और जो है सिस्टम क्या होगा, और यहाँ पे हम ये कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं दोस्तों कि बच्चा जो होगा वो अपने डिसीजन, वो जो है अपने डिसीजन क्या करेगा, स्वयं लेगा। जो अपने डिसीजन करेगा वो दोस्तों यहाँ पे क्या करेगा, बच्चा अपने डिसीजन स्वयं लेगा।
तो बच्चा दोस्तों यहाँ पे क्या करेगा, अपना जो है डिसीजन खुद करने लगता है, क्योंकि उसका जो विवेक होता है, उसके बुद्धि का जो होगा वो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत विकास हो जाता है। छोटे मोटे जो डिसीजन दोस्तों वो क्या होगा, विवेक की अवस्था में वो खुद करेगा। यही है दोस्तों आपका नैतिक विकास का सिद्धांत। आगे जो दूसरा सिद्धांत है वो हम बात करेंगे सामाजिक विकास का सिद्धांत, जो आपका जीन पियाजे के सिद्धांत से बिल्कुल रिलेटेड है। हेलो दोस्तों, फिर एक बार हम आपके सामने हाजिर हो रहे हैं एक नए सिद्धांत के साथ दोस्तों। तो ये सिद्धांत है आपका सामाजिक संस्कृति का सिद्धांत, जिसके पहले मैं अभी आपसे बात कर रहा था। तो सामाजिक संस्कृति के सिद्धांत के बारे में जो बताया वो इसके प्रवर्तक कौन है, वाइगोत्सकी हैं। और ये कहाँ के हैं, तो दोस्तों ये रूस के हैं। वाइगोत्सकी कहाँ के हैं, ये रूस के हैं, जो इसके प्रवर्तक हैं। इन्होंने क्या कहा, इन्होंने जो है क्या बताया दोस्तों, तो इन्होंने कहा बालक के संज्ञानात्मक, क्या बताया, बालक के संज्ञानात्मक विकास में सामाजिक कारकों व भाषा का महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ता है। ठीक है, कहने का मतलब क्या है, बालक के संज्ञानात्मक विकास, बुद्धि के विकास में सामाजिक कारकों व भाषा का महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ेगा। आप सभी जानते हैं कि बच्चे का जो विकास होगा, संज्ञानात्मक बुद्धि का विकास होगा, वहां पे क्या है, एकदम से जो विशेषता रहती है उस पे जो प्रभाव पड़ता है वो समाज का प्रभाव पड़ता है, सामाजिक कारकों का प्रभाव पड़ता है, और दोस्तों क्या प्रभाव पड़ेगा, भाषा का। जैसी आप भाषा का प्रयोग करेंगे आपका बच्चा उसी के अकॉर्डिंग सीखेगा और उसी के हिसाब से वो क्या करेगा, ग्रोथ करेगा। ठीक है, तो हम इसको कहीं ना कहीं कह सकते हैं ये जो सिद्धांत है ये क्या है, संज्ञानात्मक विकास के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से भी रिलेटिव है। ठीक है, आप बहुत ज़्यादा देखिए यहाँ से क्वेश्चन नहीं उठता है। ठीक है, सबसे ज़्यादा जो पूछा जाता है क्वेश्चन बनते हैं आपके वो जीन पियाजे के सिद्धांत से बनते हैं। और अगला आपका है नैतिक विकास का सिद्धांत, तो यहाँ से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन सिलेबस में है दोस्तों तो पढ़ना इसको भी है, छोड़ना नहीं है। यहाँ इसमें केवल आपको याद रखना है कि जो ये सिद्धांत काम करेगा, ठीक है, जो इसके <clears throat> आपके जो मनोवैज्ञानिक हैं वाइगोत्सकी जी हैं, जिन्होंने जो इसके प्रवर्तक हैं, प्रवर्तक इसके वाइगोत्सकी जी हैं। और ये सिद्धांत किस पे काम करता है, तो सामाजिक कारकों से इसका रिलेशन है। सामाजिक कारकों का इस पर क्या है, बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। अगला जो पॉइंट है आपके सामने है, इसे समीपस्थ विकास का क्षेत्र वाले सिद्धांत के भी नाम से जानते हैं। तो समीपस्थ विकास का क्षेत्र क्या होता है, मान लीजिए दो बच्चे हैं, एक बच्चा ए है और दूसरा बच्चा बी है दोस्तों। तो ए जो काम कर रहा है किसी वर्क को अकेले कर रहा है, मतलब क्या कर रहा है, सिंगल कर रहा है। और जो बी किसी का कोई वर्क कर रहा है, मान लीजिए बी किसी के साथ में कर रहा है, बी जो है वर्क कर रहा है वो डी के सपोर्ट में कर रहा है, बी क्या कर रहा है, डी के सपोर्ट में कर रहा है। तो ये कोई काम करेगा और कोई काम ये करेगा, तो इसमें किसका सपोर्ट है, डी का सपोर्ट है। डी इसको सजेस्ट कर रहा है, डी क्या कर रहा है, इसको सजेस्ट कर रहा है और कहीं ना कहीं इसको एडवाइस दे रहा है कि आप कैसे काम करोगे। तो वही काम जो अगर एस कर रहा है, एस ए कर रहा है, अकेले कर रहा है, तो हो सकता है ये काम और इसके काम से दोनों का काम जो बी की अपेक्षा है ए का काम क्या है, बहुत अच्छा और बहुत बेटर ना हो पाए। कह ये सकते हैं कि इन दोनों का जो बीच की अवस्था होगी इसी को दोस्तों क्या बोलेंगे, समीपस्थ विकास। तो इसको जो है इस सिद्धांत को दोस्तों समीपस्थ विकास का क्षेत्र भी कहते हैं, समीपस्थ विकास का सिद्धांत भी कहते हैं। और जो यहाँ पे इसका रिलेशन है वो किससे है, समाज से है। बच्चा अगर कोई भी चीज़ सीखेगा तो मैंने पढ़ाया है कि उस पे समाज का बहुत ज़्यादा असर होगा। समाज में क्या-क्या चीज़ें आएंगी, समाज में आपका विद्यालय आएगा, पहले तो आपका घर होगा, ठीक है, फिर आपका क्या होगा, विद्यालय आ जाएगा, विद्यालय आ जाएगा, फिर आपका क्या होगा, वातावरण आ जाएगा, क्या आ जाएगा आपका, वातावरण आ जाएगा, और उसके बाद आपका पर्यावरण आ जाएगा। ये सब क्या चीज़ें हैं दोस्तों, ये सब चीज़ें, ये जो है पर्यावरण आ जाएगा, ये सारी चीज़ें दोस्तों समाज से ही रिलेटेड हैं, जिनसे बच्चे का क्या होता है, सीखता है और उसका जो है बुद्धि के विकास में वृद्धि होती है दोस्तों। तो आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों तो एक बार फिर से दिल से आप जो है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अभी भी अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो दोस्तों तुरंत वीडियो को लाइक करिए और अपने कॉन्टेक्ट में शेयर करिए। जल्दी ही मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।